जल्दी सोने वाली बहू। माँ माँ बहुत भूख लग रही है, जल्दी से खाना दे दो ना, आज मैं बहुत थक गई हूँ।
तू तो रोज ही थक जाती है। मुझे तो समझ में नहीं आता, जब तुझे इतनी ही थकान होती है तो तू नौकरी छोड़ क्यों नहीं देती? वैसे भी अब तेरी शादी की उम्र हो गई है।
क्या माँ, शादी के बाद तो वैसे ही मेरी नौकरी छूट जाएगी, पता नहीं कहाँ मेरा ससुराल होगा। शादी से पहले थोड़ा बहुत कमा तो लेने दो।
अच्छा अच्छा ठीक है मेरी माँ, तुझे जितना शादी से पहले कमाना है कमा ले।
थैंक यू मेरी बात समझने के लिए। मेरी प्यारी माँ, जल्दी से खाना लगा दो ना, बहुत तेज की नींद आ रही है और वैसे भी मुझे सोना भी है।
तेरा तो रोज का ही है, ऑफिस से आओ, खाओ और सो जाओ, फिर सुबह उठो और ऑफिस चले जाओ। माँ के लिए तो समय ही नहीं है। रुक, अभी लाती हूँ तेरा खाना।
इतना बोलकर राधा की माँ राधा के लिए खाना लेकर आती है और आधा खाना खाकर नौ बजते ही राधा सो जाती है। राधा का पूरा परिवार भी जल्दी सो जाता है। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं। राधा के लिए विजय नाम के एक बहुत ही अच्छे लड़के का रिश्ता आता है।
राधा, मुझे तो ये लड़का बहुत पसंद है। एक बार तू अपनी मंजूरी दे दे, अगर तुझे लड़का पसंद है तो शादी कर देंगे।
माँ, जब घर में सबको लड़का पसंद है तो फिर मुझे क्या एतराज़ होगा? और वैसे भी लड़के में कमी तो है नहीं, अच्छा पैसा कमाता है, सुंदर है, छोटी फैमिली है, और क्या चाहिए? सच कहूँ तो माँ, ये मेरे सपनों का राजकुमार है। राधा की बातें सुनकर राधा की माँ को बहुत हंसी आती है। अब इस तरह से कुछ दिन और बीत जाते हैं और बहुत जल्द राधा की शादी विजय से हो जाती है। विजय से शादी करने के बाद राधा अपने ससुराल जाती है, जहां वो अपने ससुराल वालों का बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। पर राधा को किसी ने ये सिखाया ही नहीं था कि ससुराल में किस तरह से रहना होता है। राधा जितने अच्छे से अपने घर वालों का ख्याल रखती है, उतने ही अच्छे से अपना भी ख्याल रखती थी। रात के नौ बजते ही <laughs> राधा रानी सो जाती। ऐसे ही एक दिन विजय ग्यारह बजे रात को घर आता है और अपनी माँ आशा से कहता है,
माँ, आप सच में ना बहुत अच्छी है। औरों की माँ तो बेटे की शादी करने के बाद बिल्कुल बदल जाती है। कहती है बीवी के आने से बेटा बदल गया। <laughs> पर आप तो अभी भी मेरे लिए उठी रहती है।
बेटा, माँ को अपने बच्चों की फिक्र हमेशा रहती है। अब तेरी बीवी तो नौ बजते ही सो जाती है, उसे तो फर्क भी नहीं पड़ता कि घर में किसने खाया किसने नहीं, वो तो तेरा इंतजार तक नहीं करती।
कोई बात नहीं माँ, समय के साथ राधा भी सब सीख जाएगी।
अरे पता नहीं वो दिन कब आएगा। अब मेरी बात सुनकर तू ये मत सोचना कि मुझे तेरी बीवी से दिक्कत है।
माँ, मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, और मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ कि आप राधा को कितना प्यार करती हो।
पर फिर भी मैं इस बारे में राधा से बात करूँगा।
अभी राधा को ससुराल में आए हुए कुछ ही दिन हुए थे, इसलिए ससुराल वाले भी राधा से कुछ नहीं कहते। पर जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे राधा के जल्दी सोने की ये आदत आशा को खटकने लगती है, क्योंकि बहू के होने के बाद भी रात का खाना और बर्तन बेचारी आशा को करना पड़ता था।
लो जी, अभी तक रसोई में सारे बर्तन गंदे ही पड़े हैं। ना बचते नहीं कि महारानी जी तुरंत जाकर सो जाती हैं। लगता है विजय ने इससे बात नहीं करी। अब मैं ही कल बहुरानी से बात करूंगी।
राधा के जल्दी सोने की वजह से रोज रोज आशा को ही रात के बर्तन धोने पड़ रहे थे, जिस वजह से वो अगली सुबह राधा से इस बारे में बात करती है।
बहू, मुझे तुझसे जरा बात करनी थी। देख, मेरी बातों का गलत मतलब मत निकालना, पर रात के नौ बजे कौन सोता है भला?
क्यों माँ जी, क्या हुआ?
बहू, घर में बहुत से ऐसे काम होते हैं जो सोने से पहले करने होते हैं, जैसे सबके खाने के बाद बर्तन और रसोई की सफाई। विजय हमेशा रात में लेट आता है। अपने पति का इंतजार कर लिया कर, ताकि जब वो आए तो तू उसे खाना दे सके। अब देख, तेरी वजह से मुझे अपना टीवी छोड़कर बेटे की देख रेख करनी पड़ती है। अरे आखिर माँ अपने बेटे की शादी क्यों करवाती है? इसीलिए ना, ताकि उसकी बीवी आए और उसे समझे।
माफ़ करना माँ जी, मुझे किसी ने बताया ही नहीं कि ससुराल में कितने बजे सोना होता है। मेरी ना आदत है नौ बजे सोने की। पर फिक्र मत कीजिए, अब से मैं सोने से पहले अपना रात का सारा काम खत्म करके ही सोया करूंगी। इतना बोलकर राधा वहां से चली जाती है। राधा की बातें सुनकर आशा को लगता है कि राधा उसकी सारी बातें अच्छे से समझ चुकी है। अपनी बहू की ये बात सुनकर आशा भी बहुत खुश होती है और वो निश्चिंत हो जाती है। अब रात को राधा जल्दी जल्दी खाना बना लेती है और सभी घर वालों को खाने के लिए बुलाती है। माँ जी बैठ जाइए ना खाने के लिए, मैंने विजय जी से भी बात कर ली है, वो भी बस आती होंगे। उन्होंने अपने मालिक से बात कर ली है, अब से उनकी छुट्टी थोड़ी जल्दी हुआ करेगी ताकि वो हमारे साथ खाना खा सके।
अरे बहू, सच में ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपसे विजय भी हमारे साथ खाना खाएगा। पर बहू, अभी सिर्फ आठ बज रहे हैं, इतनी जल्दी खाना कौन खाता है?
माँ जी, इंसान जितना जल्दी खाना खा ले उतना ही अच्छा है, और मुझे सोने से पहले अपने सारे काम भी तो ख़त्म करने हैं। और मैंने ये भी सोच लिया है कि अब मैं इतनी जल्दी नहीं सोया करूँगी, अब से ना मैं दस बजे सोया करूँगी। अब तो ठीक है ना माँ जी? राधा इतनी मासूमियत के साथ अपनी बात अपनी सास के सामने रखती है कि आशा कुछ नहीं कह पाती और चुपचाप खाना खाने लगती है। कुछ देर बाद विजय आता है और राधा विजय के साथ खाना खाकर रात का सारा काम खत्म कर लेती है और सोने से पहले अपनी सास को दूध और दवाई देकर कहती है, माँ जी अब आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं सोने से पहले सारा काम कर लूँगी और मैंने सारा काम कर भी लिया है। देखिए साढ़े नौ बज चुके हैं, आपकी दवाई का समय हो गया है ना? डॉक्टर हमेशा आपसे कहते हैं कि साढ़े नौ बजे दवाई खा लीजिए, पर आप मानती नहीं और रात के बारह बजे खाती हैं। लेकिन आज आपको मेरे सामने दवाई खानी है ताकि मैं आराम से सोने के लिए जा सकूं।
क्या अभी दवाई? अरे पर अभी कुछ देर पहले तो मैंने खाना खाया है, मेरा पेट भरा हुआ है, दवाई किस पेट से खाओ?
माँ जी, दवाई पेट से नहीं मुंह से खानी है। चलिए चलिए, नाटक मत कीजिए, दवाई लीजिए, चलिए। इतना बोलकर राधा ज़बरदस्ती अपनी सास को दवाई खिला देती है और खुद सोने के लिए चली जाती है। आज आशा ने इतनी जल्दी खाना खा लिया था और दवाई भी ले ली थी कि उसको रात लंबी लग रही थी, इसलिए वो अपना टाइम पास करने के लिए टीवी देखने लगती है।
आज कितने दिनों बाद ये सीरियल देख रही हूँ, वरना इस वक्त तो खाने के लिए बैठती थी। चलो जल्दी खाना खाने से मैं भी फ्री हो गई और अपना फेवरेट सीरियल सही समय पर देख पा रही हूँ।
जहाँ आशा आराम से टीवी देख रही थी, वहाँ टीवी की आवाज़ से राधा को सोने में दिक्कत हो रही थी। ये देखकर राधा विजय से कहती है, विजय जी, माँ को कहिए ना टीवी की आवाज़ थोड़ी कम कर ले, मुझे नींद नहीं आ रही। आप जानते ना मुझे जल्दी उठना भी है क्योंकि आपके ऑफिस का टाइम चेंज हो गया है।
राधा, ऑफिस का टाइम भी तो मैंने तुम्हारे कहने पर चेंज करवाया, वरना मैं तो आराम से जाता था, आराम से आता था।
हाँ हाँ, मैं सब जानती हूँ। अब ज़रा माँ जी से बोले ना कि टीवी की आवाज़ कम करे ताकि मैं सो सकूँ। राधा के कहने पर विजय अपनी माँ से बात करता है और टीवी की आवाज़ कम करवाकर खुद भी सोने के लिए आ जाता है। समय यूं ही गुजरता है और समय के साथ अब राधा के ससुराल वालों को भी राधा की तरह जल्दी उठने की, खाने की, सोने की आदत हो जाती है। ये सब कुछ आशा को अच्छा नहीं लगता। अब ऐसे ही एक दिन आशा की दोस्त उससे मिलने के लिए घर आती है, जहां दोनों सहेलियां बैठकर अपनी बहू की बातें करती हैं।
अरे सुलेखा बहन, तेरी तो किस्मत अच्छी थी जो तुझे इतनी अच्छी बहू मिल गई। मेरी जैसी बहू तो भगवान किसी को ना दे।
क्या हुआ आशा बहन, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो? तुम्हारी बहू कुछ काम नहीं करती क्या?
अरे नहीं बहन, काम तो वो समय से पहले करके रख देती है, पर उसके घर वालों ने सिखाया ही नहीं कि सोना कब होता है। अरे दस बजते ही रात को सो जाती है। उसकी वजह से मैं टीवी भी नहीं देख पाती और उसकी वजह से अब मुझे भी जल्दी सोना पड़ता है। जब से मेरे घर में बहू आई है ना, तब से मुझे दवाई भी जल्दी लेनी पड़ रही है। मेरी बहू को तो देखकर लगता है कि डॉक्टर ही घर में आ गया है।
<laughs> सही कहते हैं लोग, बहू अच्छी मिल जाए तो भी सास को दिक्कत और बुरी मिल जाए तो भी दिक्कत। अरे सुलेखा बहन, बहू जल्दी सो जाती है, जल्दी उठ जाती है, इस चीज़ से तुम्हें दिक्कत हो रही है, जबकि तुम्हारी बहू की इस आदत ने तो तुम्हारी बीमारी को कंट्रोल में कर लिया।
वो कैसे? और इसमें अच्छा क्या है?
आशा, जब तुम समय से खाना खाती हो, दवाएं खाती हो और अपनी नींद पूरी कर लेती हो, जिस वजह से तुम्हें डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ रहा। बहू के जल्दी सोने की वजह से तुम्हारी आंखों पर अब जोर नहीं पड़ रहा टीवी देख देख कर, और तुम्हारी बहू के जल्दी सोने की वजह से तुम्हारा बेटा भी अब समय पर घर आने लगा है, और तुम हो कि इस तरह की बातें कर रही हो। तुम्हारी बहू के जल्दी सोने की आदत ने तुम्हारे घर के कलेश को भी खत्म कर दिया है। सब कुछ कितना अच्छा और ठीक हो चुका है।
हाँ सुलेखा, तो बिल्कुल सही कह रही है। मैंने कभी इस नज़र से देखा ही नहीं। बस बहू की जल्दी सोने की आदत की वजह से मेरी आदतों में बदलाव आ गया और इन सब के बारे में ही मैं सोचती रहती थी कि मैं बहू की वजह से रात भर टीवी नहीं देख पा रही हूँ और इसलिए अपना गुस्सा बहू के ऊपर निकाल रही थी, जबकि बहू के आने के बाद कितना कुछ बदल गया है। <laughs> यही तो मैं तुझे समझा रही थी आशा। देख, बहू के जल्दी सोने की वजह से कितने फ़ायदे हैं। और वैसे भी गांव में जाएगी ना तो तू खुद देखेगी कि वहाँ के लोग कितनी जल्दी सोते हैं, उठते हैं और खाते हैं। ये तो शहर में आकर इंसान शहरी बन गया है।
सुलेखा की बातें सुनकर आशा को महसूस होता है कि जल्दी सोने की वजह से उन्हें कितने फ़ायदे हो रहे हैं, जिसके बाद फिर कभी आशा अपनी बहू से कोई शिकायत नहीं करती और अब खुद भी अपनी बहू की तरह सब कुछ समय पर करती है। अपनी सास का बदला रूप देखकर राधा की भी खुशी बढ़ जाती है, क्योंकि अब उसे किसी को अपनी बात समझानी जो नहीं पड़ती।